टीवी रेयलिटी शो बिग बॉस सीजन 14 भले ही खत्म हो चुका हो लेकिन यहां देखा जाए तो कंटेस्टेंट के बीच के विवाद कम होने का नाम नहीं ले रहे हैं जहां एको बिग बॉस की घर में राखिस सावन्त और टीवी एक्टरस रूबिना दिलेक और टीवी एक्टर अभिनव शुकला के बीच बेहद प्यारा बॉंड देखने को मिला था तो वहीं इन तीनों के बीच लड़ाई जगडे होते हुए भी देखे गए थे राखिस सावन्त और अभिनव शुकला के विवाद से हर कोई वाकिफ है वेल जहां एको शोग खत्म हो चुका है तो वहीं राखिस सावन्त अपने इंट्रव्यू में कई बड़े खुला से करती हुई नजर आ रही है हाल ही में राखिस सावन्त ने विनर रुबिना दिलेक पर एक बार फिर से निशाना साधा है और रुबिना की पोल खोलती हुई नजर आई है दरसल जानकरी कले आप सभी को बता दे कि राखिस सावन्त शो से बाहर आने के बाद लगातार अपनी मां का इलाज कराती हुई नजर आ रही है राखिस सावन्त की मां जया सावन्त कैं जानकरी के आप सभी को बता दें कि राखी सावंत की मा अस्पताल में भरती है और उनकी कीमो थेरपी भी चल रही है और इस दोरान देखा जाए तो राखी सावंत दबंग खान यानि कि सल्मान खान के बींग हुमेन फाउंडेशन से मदद की कोहा लगाती हुई भी नजराएं वहीं सल्मान खान की परिवार की तरफ से राखी सावंत को मदद मिली और खान परिवार का सहारा भी मिला लेकिन इस बेज देखा जाए तो राखी सावंत ने अब रुबिना दिले को लेकर एक और शुकला को लेकर राखी ने बड़ा खुलासा किया दरसल राखी के मुताबिक सामने आया है कि ये दोनों अभी तक उनकी मां से मिलने नहीं पहुचे राखी सावंत ने बताया कि रुबिना ने बोला था कि वे है मेरी हर तरह से मदद करेंगी लेकिन मैं कहना चाहूंग कि मुझे उनकी मदद की कोई जरुरत नहीं है राखी के मुताबिक सामने आया है कि उनकी मां हॉस्पिटलाइजड है और उनकी मां की कीमो थेरपी भी चल रही है मैं ये नहीं बताऊंगी कि कौन-कौन उनसे मिलने आया आप लोग खुद देख रहे हो रुबिना को मैंने बार-बार बुलाया लेकिन उसका कोई मैसेज नहीं आ रहा है मैंने एक न्यूज में देखा कि रुबिना ने कहा कि वो मेरी हर तरह से मदद करेंगी लेकिन मैं कहना चाहूंगी कि मुझे उनकी मदद की कोई जरुरत नहीं है रुबिना मुझे कोई मदद नहीं चाहिए मे बिजी से डूल मैंसे कुछ समय निकालो और उनसे मिलने आ जाओ मेरी मम्मी तुमसे बस एक ही बार मिलना चाहती है और इस तरह से रुबिना दिले को लेकर राखी सावंत ये बड़ा खुलासा करती हुई नजराएं राखी सावंत को फिलहाल इंतजार है कि आखिरकार कब वाक्त के साथ ही पता चलेगा फिलहाल देखा जाए तुराखी सावंत की मा को लेकर लगातार सभी उनके चाहने वाले सलामती की दुआएं मांग रहे हैं हमारी इस खास रिपोर्ट में इतना ही तब तक कि लिए आप देखते रहें नेक्स्ट नाइन न्योज